हाई फ्रेंड्स विल्कम टू माई यूटूब चैनल आज मैं लेके आई हों बिहार और बंगाल की फेमस आलू चौप की रेश्पी बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में और इसे बनाना बहुत ही ज्यादा असान है तो एक बार आप चुरू ट्रेक किजिएगा यहाँ पे मैंने 5-6 का लिया लेसन एक इंच अद्रक का टुकड़ा और दो हरी मेंच से हम दद्रासा पीस लेंगे अब हम गैस को ओन करेंगे और इसमें कड़ाई चड़ाएंगे कड़ाई में हम तेल डालेंगे तो यह देखिए तेल गरम हो गया है तो हम इसमें आदी चम्म अब हम इसमें एक बारी कटा हुआ प्याज डालेंगे प्याज को में एक नट के लिए फ्राय कर लेना है बहुत ज़्यादा इसे फ्राय नहीं करना है अब हम इसमें वंच अथाई चम्मच हल्दी पॉडर डालेंगे इससे इसका कलर बहुत अच्छा आता है इसे हम कुश स से मिला लेते हैं अब हम इसमें आदी चम्मच नमक डालेंगे या फिर आलू के साब से आप नमक डालिए अब हम इसमें आदी चमज गरम मसाला पॉर्डर डालेंगे और सब को हम अच्छे से मिला लेते हैं इसे अच्छे से मिला के हम 4-5 निट के लिए फ्राय करेंगे आलू को तो आलू को फ्राय करते टाइम इसे मैस भी करते जाए तो आलू को में मीडियम आज पर 4-5 निट के लिए फ्राय कर लेना है ताकि मसाल अच्छे से फ्राय हो जाए और इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा तो देख सकते हैं हमने इसे 4-5 निट के लिए फ्राय कर लिया अब हम इसमें थोड़ी सी कटिवी धनियापति डालेंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे थंडा होने के लिए रख देंगे तो जब तक आलू थंडा होगा हम बेटर के त्यारी कर लेते हैं तो यहाँ पे हमने 4 चमच बेशन लिया है अब हम इसमें 1 चताई चमच नमक डालेंगे नमक हमने आलू में भी डाला है तो उसी साब से नमक डालेंगे अब हम इसमें 1 चताई चमच हल्दी पोडर और 1 चताई चमच लालमिच पोडर डालेंगे अब हम इसमें दो पिंच खाने वाला सूडर डालेंगे अब हम सब को अच्छे से मिला लेंगे और हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते वेटर को त्यार करेंगे तिकठा एक साथ बहुत सारा पानी ना डाले तो थोड़ा थोड़ा पानी डालके वेडर को तियार करें इस वेडर को हमें ना जादा गाड़ा ना जादा पतला रखना है इस गोल को हमें मीडियम रखना है तो इसे अच्छे से मिला ले ताकि इसमें एक भी गुल्ठिया ना हो तो देख सकते हैं हमने बेटर को त्यार कर लिया अब हम इसमें उपर सी थोड़ी सी कटीवी धन्यापत्ति डालेंगे और इसे हम फिर से मिला लेते हैं अब हम क्या करेंगे आलू को थोड़ा सा उठाएंगे और इस हम इसे टिक्की के तरह बना लेंगे तो आप इस टिक्की को छोटा बड़ा अपने हिसाब से बना सकते हैं जैसा आपको पसंदो तो ये देखिए हमने इसे टिक्की के तरह बना लिया अब हम इसे एक प्लेट में रख लेंगे और ऐसे ही सारे आलू को हमें टिक्की के तरह बना लेना है तो देख सकते हैं हमने सारे आलू का टिक्की बना के रख लिया अब हम क्या करेंगे एक टिक्की को उठाएंगे और इसे हम बेशन वाले घोल में डुबोएंगे और इसे बेशन के साथ अच्छे से कोट कर लीजिए और एक्स्ट्रा बेशन जो है ऐसे हम इसे निकाल देंगे तेल गरम होने के लिए पहले ही रख दिया था तेल अच्छा सा गरम हो गया है तो अब हम इसमें आलू चॉप को डालेंगे तो ऐसे सारे टिक्की को ऐसे बेशन में डुबो के तेल में छोड़ दे तो एक बार में तेल में जितना आये उतना ही आलू चॉप डाले अब हम क्या करेंगे उपर से थोड़ा थोड़ा तेल डालेंगे और इसे हम स्लो आच पे दो मिनट के लिए पकाएंगे तो ये देखे दो मिनट हो गया है तो हम इसे एक बार पलड़ देते हैं तो एक एक आलू चॉप को ऐसी पलड़ दे ऐसे ही हमें दूसरे साइट से भी दो मिनट के लिए फ्राय करना है तो इसे एक से दो बार ऐसी पलड़ पलड़ के फ्राय कर ले ताकि ये कच्चा ना रहे और ये अच्छे से फ्राय हो जाए तो देख सकते हैं हमने दोनों साइट से इसे अच्छे से फ्राय कर लिया है अब हम इसे पलेट में निकाल लेंगे आलू चॉप बन के त्यार है आप इसे हरी चतनी लाल चतनी के साथ सर्ब कीजिए अगर आपको ये रेश्पी मेरी अच्छे लगी हो तो प्लीज लाइक करें कमिन करके जरूर बताएं अगर आपने अभी तक मेरे चानल को सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चानल को सस्क्राइब कीजिए मिलती हूँ एक नई रेश्पी के साथ अब तक बाई बाई